अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज हम आपको बहुत ही आसान तरीके से shoulder यानी कि तीरा अटैच करने का तरीका बताएंगे। तो ये सबसे पहले हमने यहाँ पे इस कुर्ती का फ्रंट पार्ट का जो नेक है इसको हमने बना लिया है और ऊपर से एक सिलाई भी लगा ली है। अंदर की ओर अच्छे से गले को फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इस तरीके से ऊपर से एक सिलाई हमने लगा लिया है। तो ये हमारा कुर्ती का फ्रंट नेक जो है अच्छे से बन गया है, देख सकते हैं। गले को हमने अंदर की ओर फोल्ड कर लिया है सिल के। तो ये हमारा फ्रंट नेक बन के तैयार हो चुका है। यहाँ पे बाद में इसको तुरपाई करना होता है। तो पहले आपको भी फ्रंट नेक बना लेना है। कुर्ती का जो सामने का पार्ट है बनाने के बाद उसके बाद ये बैक पार्ट जो पीछे का गला रहता है उसको इस तरीके से सिलाई करना है। सिलाई करने के बाद इसको अंदर की ओर फोल्ड नहीं करना है, जैसे सिया है उसी तरीके से रखना है। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड नहीं करना है। अब ये जैसे मैंने सिल के रखा है उसी तरीके से आपको सिलाई करना है। अभी दूसरा उसके ऊपर हमें ये फ्रंट वाला जो कुर्ती रहती है उसको हमने यहाँ पे फ्रंट पार्ट को इस तरीके से रखना है। ये देखिए इस तरीके से रखने के बाद और ये हमारा सीधा साइड और ये है सीधा साइड, आप ये ध्यान में रखना है। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए ये हमारा उल्टा साइड है और इस ये भी उल्टा साइड है। आप अच्छे से ध्यान से देखिएगा वीडियो को और लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने से मोटिवेट मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, ये देखिए इस तरीके से ये पार्ट को उठाएंगे और यहाँ पे इसको अच्छे से रख के यहाँ पे एक स्टिच लगाएंगे। अ-, अभी हम आपको बताएंगे किस तरीके से रखना है। तो सबसे पहले ये बैक पार्ट को इस तरीके से रखेंगे। तो यहाँ पे रखने के बाद देखिए किस तरीके से, और आराम से देखिएगा आप। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है थोड़ा आप पीछे करके फिर एक बार देख सकते हो वीडियो को। तो इस तरीके से यहाँ पे इसको रखना है और इस तरीके से रखने के बाद यहाँ से इसकी सिलाई करेंगे। देखिए इस तरीके से दोनों पार्ट को अच्छे से यहाँ पे पकड़ना है और डबल सिलाई करना है। तो एक सिलाई हो चुकी है, अब इसके ऊपर मैं डबल सिलाई करूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से ये डबल सिलाई मेरी हो चुकी है। अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, इस तरीके से ये पार्ट को भी लेना है, दूसरा shoulder को भी इसी तरीके से अटैच करना है। ये देखिए तो बहुत इजी तरीका है, हम आपको बता रहे हैं। बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपका shoulder यानी तीरा अटैच हो जाएगा। बहुत इजी कटिंग और स्टिचिंग सीखने के लिए मेरे चैनल को आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। इसी तरीके से बहुत इजी कटिंग और स्टिचिंग हम आपको सिखाएंगे। एक एक पार्ट को किस तरीके से जॉइन करते हैं सभी आपको बताते जाएंगे। आने वाले हर वीडियोस पे आप बने रहिएगा। तो इस तरीके से ये दोनों shoulder हमारे अटैच हो चुके हैं। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से अंदर की ओर इसको अच्छे से खींच लेंगे। देखिए बहुत ही हमारा अच्छे से फिनिशिंग के साथ ये हमारा shoulder अटैच हो चुका है। आप भी देख सकते हैं किस तरीके से ये इसकी फिनिशिंग आई है। देखिए इसके धागे भी नहीं निकलेंगे। तो बहुत आसान तरीके से मैं आपको बताने की कोशिश की हूँ। अभी यहाँ क्या करना है, ये गले को जो है इस तरीके से अंदर की ओर इस तरीके से फोल्ड कर लेना है यहाँ पे।
फोल्ड करने के बाद ऊपर से एक सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे इस तरीके से देखिए, ये बहुत ही अच्छे से हमारा ये बन के रेडी हो जाएगा। और बाद में इसको तुरपाई कर लेना है अंदर की ओर। तो यहाँ पे हमने इसकी सिलाई कर ली है, आप देख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा फिनिशिंग के साथ हमारा ये shoulder और गला बन के रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। इस तरीके से आप भी बहुत इजी तरीके से आप अपना shoulder का सिलाई कर सकते हो। अगर वीडियो आज की मेरी आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। लाइक करने से मोटिवेट मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। और इसी तरीके से इजी कटिंग और स्टिचिंग सीखने के लिए मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। Thanks for watching.